आजी दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, OnePlus की तरफ से लॉंच होने वाले एक और नए स्मार्टफोन के बारे में जी हाँ दोस्तों, कल हमने बात करी थी OnePlus Nord Series के नए स्मार्टफोन, OnePlus Nord 3 के बारे में अगर वाले वीडियो आपने नहीं देखा है, उपर आई बटन में लिंक देना हो, जा करके जरूर से चेक आउट करना इंट्रेस्टिंग स्मार्टफोन है, अच्छे प्राइस पॉइंट पर इंडिया में लॉंच किया जा सकता है आज की वीडियो में बात करते हैं, उसी स्मार्टफोन के थोड़े से छोटे भाई के बारे में जी हाँ, आज की वीडियो में हम बात करेंगे, OnePlus Nord CE 3 के बारे में इस फोन से जुड़ी बहुत सारी लीक्स निकल करके आ चुकी है आज की वीडियो में बात करते हैं, इसी स्मार्टफोन से जुड़ी सारी चीज़ों के बारे में क्या क्या possible specifications आपको मिल सकते हैं, क्या कुछ features मिल सकते हैं, इंडिया में किस price point पर आ सकता है क्या सा रहना वाला ये स्मार्टफोन सारी चीज़ों करते हैं, बिना किसी देरी के फड़ावट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने के पहले light target set करते हैं, लाइट तार्गेट रखते हैं, आपको 700 likes का कि जो रेंडर्स बताए गए हैं, वो OnePlus Nord CE 3 के ही रेंडर्स हैं, या किसी और स्मार्टफोन के रेंडर्स हैं, लेकिन अगर रेंडर्स की मानने, तो plastic build आपको मिल सकता है, plastic का back, plastic का frame, glass front आपको मिल सकता है, Corning Gorilla Glass 5 का protection आपको front में देखने के लिए मिल सकता है, जो की OnePlus आपको अभी तक देता आया है, तो भाईस आप history के हिसाब से देखा जाए, build quality आपको decent मिलने वाली है, InDesign के अगर बात करें, तो good looking smartphone रहने वाला है, back panel में अगर आप देखेंगे, तो top left में आपको dual camera rings आपको देखने को मिलेंगी, जिसमें 3 cameras के housing रहेगी, साथी में LED flash आपको देखने को मिलेगा, साथी में आपको OnePlus का logo देखने के लिए मिल जाएगा, front में अगर आप देखें And most probably plastic world के साथ में आएगा, display के अगर बात करेंगे तो बड़ा display मिलेगा, 6.72 inches का बड़ा display मिलने वाला है, so yes, single hand usage difficult रहेगा, phone जो है थोड़ा सा बलकी लगेगा, उतना ज्यादा compact नहीं रहने वाला है, लेकिन content watching में आपको मजा आएगा, क्योंकि 6.72 inches का जो display दिया गया है वो full HD plus resolution के साथ में आएगा, and fluid amoled panel आपको देखने को मिलेगा, तो यह अच्छी बात है, कि panel अच्छा दिया गया है, content watching में मजा आएगा, 20s29 का aspect ratio मिलेगा, 390 ppi की pixel density मिलेगी, widevine L1 का certification मिलेगा, plus HDR10 plus का certification भी आपको मिल सकता है, जो कि content watching के experience को और ज्यादा enhance करेगा, so मेर इसाब से content watching के लिए display बढ़िया रहेगा, brightness wise display में आपको कोई शिकायत नहीं आएगी, indoor visibility, outdoor visibility, दोनों बढ़िया रहेगी, OnePlus के phones में brightness के हमको कभी भी दिख्कत देखने को नहीं मिली है, plus smoothness के लिए यहाँ पर आपको 120 Hz का refresh rate मिलेगा, यह अच्छी बात है, इस से पहले वाल display से कुछ expect करते हैं, तो display में आपको शिकायत नहीं आएगी, बात करेंगे performance के बारे में, तो interesting news है, कि इस phone को शक्ती प्रदान करेगा, Qualcomm Snapdragon 782G processor, अब यह जो processor है, on paper तो काफी solid specifications देता है, इस processor के उपर मैंने dedicated video बना करके रखा हुआ है, PTV Lite वाले channel पर, अगर आप देखना करिया, PTV Lite channel पर मिलती रहेंगी, तो अगर आपको प्रोसेसर में इंट्रेस्ट है, तो PTV Lite channel को जाइन कर सकते है, बात करेंगे ब्रीफ में, अगर प्रोसेसर के बारे में, तो 6 nanometer पर बना हुआ प्रोसेसर है, energy efficient रहेगा, heating आशु कम देगा, thermal management phone का बढ़िया रहेगा, कोई अगर आपको शायद इस phone के साथ में देखने को नहीं मिलेगी, performance के अगर बात करेंगे तो 2.7 GHz की peak clock speed मिलती है, cryo 670 वाले course मिलते हैं, काफी solid course है, performance आपको अच्छी देंगे, day-to-day की performance बहुत अच्छी मिलेगी, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी, gaming graphics को समालने के लिए Adreno 642 L GPU मिलेगा, same GPU आपको Snapdragon 778 G Plus के अंदर भी देखने को मिलता है, लेकिन उससे 10% better performance के साथ में ये GPU दिया गया है, थोड़ा सा overclock किया गया है, so yes, gaming की performance आपको बढ़िया मिलने वाली है, graphic related performance, video editing, rendering, सारी चीज़े बढ़िया हो जाएंगी, महां आपको शिकायत नहीं आए camera को ले करके, 3 cameras का setup PG की तरफ मिलेगा, primary camera रहेगा 50 megapixels का, और यहां पर आपको मिलेगा Sony का IMX 890 sensor, यह बात थोड़ी सी मुझे हजाम नहीं हो रहे है, क्योंकि Nord 3 जो launch हुआ है, OnePlus S2V जो launch हुआ है, वहाँ पर 64 megapixels का sensor दिया गया है, कौन से sensor है बताया नहीं गया है, लेकिन Nord CE 3 के अंदर Sony IMX 890 50 megapixels मिलना, थोड़ा सा difficult है, लेकिन leaks तो यहीं बोलरी है भाई, OIS मिलेगा यह नहीं मिलेगा, इस चीज को ले करगे, कोई information नहीं दी गई है, लेकिन 50 megapixels का primary camera रहेगा, plus साथी में 8 megapixels का ultra wide angle lens मिलेगा, और 2 megapixels का macro camera मिलेगा, 3 camera's पीछे की तरफ मिले pixels में video record कर पाएंगे, 30 fps पर, overall अगर देखा जाए, camera setup, अगर leaks सहीं है, तो camera बहुत बढ़िया मिलने वाला है आपको, camera में आपको बिल्कुल शिकायद नहीं आएगी, अगर IMX 890 के साथ में फोन launch होता है, लेकिन मुझे नहीं लगता भाई साब कि Sony IMX 890 इस फोन के साथ में मिलने वाला है, let's see, क्या होता है, लेकिन leaks तो यहीं बोल रही है, कि camera solid मिलने वाला है, इसके बाद में बैटरी के अगर बात करेंगे है, पांच अरे मेज की बढ़िया साइस की आपको बैटरी मिलेगी, क्योंकि 6 nanometer का energy efficient chip set है, amoled का display है, 120 hertz के refresh rate के साथ में, प्लस पांच सकते है, लगबग लगबग सवा दिन, बेड़ दिन का backup यह जो battery है, निकाल करके दे सकती है, until and unless बहुत ही ज़्यादा thermal throttling हो, बहुत ही ज़्यादा battery tanning का issue मिले, otherwise अगर on paper देखा जाए, तो battery आपको बढ़िया मिलने माली है, backup आपको अच्छा मिलेगा, 80 watt की charging को phone support करेग यह ज़्यादा important TJ, charger inbox भी आगया है, यह अच्छी बात है, बैटरी मॉड़ियल में शिकायत नहीं आएगी, 5000 mH की battery बढ़िया backup आपको देते ही, size बढ़िया है, charging speed अच्छी है, charger inbox है, I don't think battery मॉड़ियल में शिकायत आएगी, charge करने के लिए USB type C yellow port मिलेगा, 3.5 mm jack भी मिलेग तो यह अच्छी बात है, 3.5 mm jack की presence यह आपको मिलेगी, security privacy and sensors के अगर बात करेंगे तो under display fingerprint scanner मिलेगा, face unlock option आपको मिलेगा, shooter put up, इदर उदर के सारे sensor मिलेगे, alert slider, I don't think इस phone के साथ में आपको मिलेगा, इसके बाद में बात करेंगे software की, तो Android 13 के उपर आपको phone मिलेगा, out of the box latest Android का version मिलेगा, यह अच्छी बात है, Android 13 रहेगा, साथी में मिलेगा, oxygen OS 13, यह भी अच्छी बात है, software का experience आपको बहुत अच्छा रहेगा, software में आपको कहीं भी शिकायत नहीं आने वाली है, speakers के अगर बात करेंगे, तो single bottom firing speakers रहेंगे, dual stereo speakers यहापर आपको नहीं मिलेगे, mono speakers से आपको काम चलाना पड़ेगा, audio quality decent आपको मिलेगी, plus card slot के अगर बात करेंगे, तो hybrid card slot यहापर आपको मिलेगा, जहापर दो sim card तो आप लगा पाएंगे, लेकिन अगर आपको अपना memory card लगाना है, तो एक sim card का आपको त्याग करना पड़ेगा, overall अगर देखा जाए, specifications काफी अच्छे, especially performance and camera के जो leaks निकल कर का है, तो बहुत ही outstanding है, अगर यह phone ऐसा launch होता है न भाई, बहुत धमागेदार phone रहने वाला है, variants के अगर बात करेंगे, तो 2 variants में phone launch किया जा सकता है, 6 plus 128, 8 plus 128, price point के अगर बात करें, somewhere around 25, 26, 27, लगबग इस price segment के आसपस यह जो smartphone specifications के हिसाब से यह जो smartphone है, इंडिया में किस price point पर launch होना चाहिए, comment करके अपनी राय जरूर से बता देना, वीडियो कर अच्छा लगा है, तो वीडियो को like जरूर से कर देना, अपने दोस्तों के साथ share कर देना, चैनल को subscribe नहीं गया है, तो चैनल को subscribe कर लेना, बेल आइकन अच्छे लेट कर लेना, ताकि मेरे वीडियो को notification पहाँचे आपको तुरंट से, मैं मिलूँगा आगसा एक लिए वीडियो में तब तक के लिए, बाबाई